Hello and welcome back to our channel Courseology Hub. आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी की डिमांड थी कि क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ लगातार आती रहे, तो उसी क्रम में हम फिर से लेकर के आ गए हैं आज ट्वेंटी क्वेश्चन का एक और सीरीज़। और आपको पता है कि हम ओल्ड ईयर के क्वेश्चन पेपर भी लेकर के आ रहे हैं और ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी लेकर आ रहे हैं आपसे, आपके लिए। और तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम इसको स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है वो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। और चलिए फिर ज़्यादा देर ना करते हुए, और एक सूचना और महत्वपूर्ण है कि अब हमारे जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर हैं ये हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन में आपके पास आते रहेंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर एक है कि बाल विकास के अनुसार बालक को कितने प्रकार में बांटा गया है। तो देखते हैं इसका उत्तर। बाल विकास के अनुसार बालक को दो प्रकार में बांटा गया है, ए सामान्य बालक और सेकेंड नंबर विशिष्ट बालक। आगे देखते हैं दोस्तों, विशिष्ट बालक से क्या तात्पर्य है। विशिष्ट बालक से क्या तात्पर्य है? विशिष्ट बालक वो है जो अंतः व्यक्तिगत भिन्नता रखते हैं, वह अन्य सामान्य बालकों से अंतर व्यक्तिगत भिन्नता रखता है। कहने का मतलब है कि वो दूसरे बालकों से थोड़ा सा अलग सोचते हैं और दूसरे बालकों से थोड़ा अलग व्यवहार करते हैं। उन बालकों को हम लोग स्पेशल चाइल्ड या विशिष्ट बालक कहते हैं। चलिए तो हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। और क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो है सामान्य तथा विशिष्ट बालकों में क्या अंतर है। इसको हम एक पूरे टेबल के माध्यम से समझेंगे। पहले हम लोग एक सामान्य बालक का पॉइंट लेंगे और उसके बाद हम विशिष्ट बालक से उसकी तुलना करेंगे। पहला पॉइंट है कि यह शारीरिक रूपों से बलवान व सुडौल होते हैं। विशिष्ट बालक यह शारीरिक रूप से बीमार, पतले, अधिक लंबे या अधिक मोटे होते हैं। कहने का मतलब है उनके अंदर कुछ यूनिकनेस हो जाती है जिसके कारण वो स्पेशल हो जाते हैं, विशिष्ट हो जाते हैं। पॉइंट नंबर सेकेंड जो है इसका, मानसिक बीमारी से दूर होते हैं। विशिष्ट बालक मानसिक बीमारी से घिरे रहते हैं। पॉइंट नंबर थ्री है इनकी बुद्धि लब्धि नब्बे से एक सौ दस तक होती है और विशिष्ट बालक की बुद्धि लब्धि जीरो से लेकर के एक सौ चालीस तक या इससे भी अधिक हो सकती है। थर्ड पॉइंट है सोचने समझने की शक्ति उत्तम होती है। सोचने समझने की शक्ति या काफ़ी कम या काफ़ी अधिक होती है।
फोर्थ पॉइंट है, घर, विद्यालय, समाज में अपने बच्चों को समायोजित करने की क्षमता होती है, समायोजित करने की क्षमता कम होती है। फोर्थ फिफ्थ पॉइंट है, कक्षा में बताई गई बातों को आसानी से समझ लेते हैं। और इधर है कि बताई गई बातों को या तो तीव्र या फिर बार बार समझने में समझ नहीं पाते। और लास्ट पॉइंट है, जीवन के प्रति दृष्टिकोण सकारात्मक होता है और स्पेशल बच्चों का जीवन के प्रति या तो सकारात्मक होता है या नकारात्मक होता है। I hope कि सामान्य बालक और विशिष्ट बालक के बीच में जो अंतर होता है उसको आप काफ़ी अच्छे से समझ गए होंगे और आपने अपना कंसेप्ट क्लियर कर लिया होगा। तो चलिए फिर देर ना करते हुए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो जिन लोगों ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है उन सभी साथियों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जितने भी आपके स्पेशल कंटेंट वाले और जितने भी स्पेशल फ्रेंड हैं आपके और जितने भी Special Education में तैयारी कर रहे हैं हमारे साथी, उन तक इस मैसेज को फॉरवर्ड ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा सकें और Courseology Hub का परिवार और बड़ा बन सके। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि विशिष्ट बालकों को कितने प्रकार में बांटा गया है। चलिए देखते हैं। विशिष्ट बालकों को तीन कैटेगरी में या तीन प्रकार से देखा जा सकता है। एक बौद्धिक दृष्टि से, दूसरा शारीरिक दृष्टि से और तीसरा सामाजिक दृष्टि से। ये बातें मैंने अपने चैनल के ऊपर आई सी I D H और आई सी डी टेन के अंदर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है कि किस तरीके से तीनों कैटेगरी में बांटा है। अगर आपको इसकी डिटेल वीडियो देखनी है तो आप वो वीडियो चैनल पे जाके देख सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कहता है कि बौद्धिक दृष्टि से विशिष्ट बालकों की पहचान कैसे की जा सकती है। बौद्धिक दृष्टि से विशिष्ट बालकों की पहचान बुद्धि परीक्षणों के आधार पर की जा सकती है। 90 से 110 आईक्यू वाले बालकों को सामान्य मानकर अन्य बालकों की बौद्धिक रूप से भिन्न अर्थात विशिष्ट माना जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। बौद्धिक दृष्टि से विशिष्ट बालकों को कितनी श्रेणी में बांटा गया है? चलिए देखते हैं आंसर। बौद्धिक दृष्टि से विशिष्ट बालकों को चार श्रेणियों में रखा जाता है। सृजनशील बालक, प्रतिभाशाली बालक, अधिगम समर्थ बालक और मंदबुद्धि बालक। I hope कि काफ़ी अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। और हम लोग हमेशा अपना लेवल जीरो से हाई तक रखते हैं, हर प्रकार के क्वेश्चन लेके आते हैं, चाहे वो कठिन से कठिन हो, आपने देखा भी होगा प्रीवियस वीडियो में, और इजी से इजी क्वेश्चन को भी हम लोग छोड़ते नहीं हैं। हम कोशिश करते हैं कि आसान से आसान और कठिन से कठिन हर प्रकार के टॉपिक हमारे चैनल के ऊपर आते रहें। अगला क्वेश्चन है कि शारीरिक दृष्टि से विशिष्ट बालकों को कितनी श्रेणी में रखा गया है? शारीरिक दृष्टि से विशिष्ट बालकों को चार भागों में रखा गया है। एक पूर्ण अंधे व कम देखने वाले व्यक्ति, श्रवण दोष, तीसरा नंबर वाणी दोष और चौथा नंबर शारीरिक दोष। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
दृष्टि दोष बालकों की पहचान कैसे की जा सकती है? जिन बालकों की दृष्टि एक्विटी बीस बटा दो सौ और सत्तर बटा दो सौ तक होती है वो दृष्टि दोष बालक कहलाते हैं। सामान्य बालक एक वस्तु को 200 फीट की दूरी तक देख सकता है, लेकिन दृष्टि दोष वाला बालक उसको 20 फीट की दूरी तक देख सकता है। इसके अंदर अभी आरपीडब्ल्यूडी एक्ट जो आया है हमारा उन्नीस सौ, सॉरी, दो हज़ार सोलह के अंदर, जिसको लागू किया गया 2017 के अंदर, उसके अंदर क्राइटेरिया बदल गए हैं। आपको पता होगा कि जो ब्लाइंड का क्राइटेरिया है उसको घटा करके अब 10 कर दिया गया है, और लो विज़न का जो क्राइटेरिया है उसको घटा करके अब, सॉरी, लो विज़न का क्राइटेरिया 10 कर दिया गया है और ब्लाइंड का क्राइटेरिया तो बिल्कुल न्यूनतम कर दिया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा अभी जब हम लोग R P W D act 2016 का पूरा सेशन लेके आएंगे तो उसमें जो डिसेबिलिटी के अंदर पूरी चेंजेस हुई है उसको आपको बिल्कुल डिटेल से बताया जाएगा। तो उस चीज़ को देखने के लिए आप चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और जुड़ने के लिए आप सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि समय पर हमारी सब लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। सामाजिक दृष्टि से विशिष्ट बालक कौन होते हैं? इस श्रेणी में मुख्यतः दो प्रकार के बालक आते हैं। यह दोनों प्रकार के बालक घर, विद्यालय तथा समाज के लिए सिरदर्द होते हैं। नंबर वन बाल अपराधी और नंबर दो समस्यात्मक बालक। क्वेश्चन नंबर टेन, समस्यात्मक बालक व बाल अपराधी बालक में क्या अंतर होता है? चलिए समझते हैं दोनों में क्या अंतर होता है। बाल अपराधी बालक असामाजिक कार्य करता है, लेकिन समस्यात्मक बालक असामाजिक कार्य नहीं करता। बाल अपराधी समस्यात्मक हो सकता है, लेकिन समस्यात्मक बालक बाल अपराधी नहीं हो सकता। I hope कि आपको इन दोनों के बीच में मेजर डिफरेंस जो है वो पता लग गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। मानसिक आयु किसे कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है और मानसिक आयु से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं पेपर में। अल्फ्रेड विनेट को फ्रांस के शिक्षा विभाग ने मंदबुद्धि बालकों के मानसिक स्तर जांचने की जिम्मेदारी सौंपी थी। उन्होंने ये पाया कि किसी विशेष आयु तक के बच्चों की एक विशेष जानकारी तब होती है जब उन्हें मानसिक आयु का प्रयोग किया, क्योंकि उनका विश्वास था कि एक निश्चित आयु पर बच्चों का ज्ञान होता है तथा इसको हम मानसिक आयु कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बुद्धि लब्धि को हम कैसे माप सकते हैं? मानसिक आयु तथा वास्तविक आयु के अनुपात को अगर हम सौ गुणा कर दें ताकि शेष ना बच्चों तथा हमें दशमलव तक ना जाना पड़े, तो इस प्रकार से हम बुद्धि लब्धि को माप सकते हैं।
उदाहरणार्थ बुद्धि लब्धि बराबर मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु। उदाहरण के लिए देखते हैं कि उदाहरण के तौर पर यदि कोई बच्चा पाँच साल का है लेकिन उसकी मानसिक आयु चार साल की है तो उसकी बुद्धि लब्धि इस प्रकार होगी, बुद्धि लब्धि बराबर चार बटा पाँच गुणा में सौ। ठीक है, तो देख लीजिए उसका आंसर आ जाएगा अस्सी। सॉल्व करके देख लीजिएगा, इस प्रकार से किसी भी व्यक्ति की मानसिक आयु निकाली जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। मंदबुद्धि बालकों का वर्गीकरण किस प्रकार से किया जा सकता है? मूर्ख बुद्धि, ठीक है, यानी कि आईक्यू के आधार पर उनका वर्गीकरण किया जा सकता है। उसकी कैटेगरी यहाँ पर लिखी हुई है कि मूर्ख बुद्धि इक्यावन से पचहत्तर, मूढ़ बुद्धि छब्बीस से पचास और जड़ बुद्धि पच्चीस से कम। और इससे भी जो दयनीय स्थिति है वो कोई स्थिति नहीं है, तीन प्रकार की स्थितियाँ हैं मेजर, तो याद रखिएगा। अगर हम बॉर्डर लाइन के बारे बात करें या आंशिक की बात करें तो वो पिछहत्तर से नब्बे का दायरा हो जाता है, लेकिन वो मेडिकल लाइन में माना नहीं जाता। तो इसीलिए याद रखिएगा, मूर्ख बुद्धि जो होता है इक्यावन से पिछहत्तर, मूढ़ बुद्धि छब्बीस से पचास और जड़ बुद्धि पच्चीस से कम। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। और, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो सेशन को लाइक कर दीजिए और हो सके तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, विश्व की आबादी के कितने प्रतिशत लोग मानसिक मंद रूप से विकलांग हैं? उत्तर हो जाएगा, विश्व की आबादी के लगभग दो दशमलव पचास प्रतिशत लोग मानसिक रूप से विकलांग हैं। आपको अगर डिसेबिलिटी रिलेटेड पूरा डेटा देखना है तो हम लोग दो हज़ार ग्यारह का कंप्लीट सेशन लेके आने वाले हैं, तो उसमें आपको पूरा समझ में आएगा, gender wise, category wise, disability wise, ratio wise, stage wise, सारा डिसेबिलिटी का डेटा हम लेके आने वाले हैं दो हज़ार ग्यारह का जो जनगणना है उसमें, तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए, उसको हम लेकर के आने वाले हैं। दो हज़ार क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मंदबुद्धि बालकों की शिक्षा की दिशा में सबसे पहले किसने अध्ययन शुरू किया था? तो उत्तर हो जाएगा, मंदबुद्धि बालकों की शिक्षा की दिशा में इटार्ड तथा सेंगविन ने सबसे पहले अध्ययन शुरू किया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जीन इटार्ड कौन थे? थोड़ा सा इनके बारे में भी जान लीजिए आप। वो एक फ्रेंच डॉक्टर थे जो National Institute for Deaf and Dumb के निदेशक भी थे, यानी कि डायरेक्टर भी थे। चलिए आगे चलते हैं। मानसिक विकलांग दिवस क्यों मनाया जाता है? मानसिक विकलांग बालकों के विकास के लिए साल उन्नीस सौ पैंसठ में चंडीगढ़ में अखिल भारतीय मानसिक विकलांग समिति का गठन किया गया और भारतीय डाक विभाग ने आठ दिसंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को एक डाक टिकट भी जारी किया ताकि लोगों को ध्यान इस ओर आकर्षित किया जा सके, और तभी से इस दिन को प्रत्येक वार्षिक मानसिक विकलांग दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, तो भारत में जो है आठ दिसंबर को मनाया जाता है और वर्ल्ड मेंटल जो डे है वो मनाया जाता है दस अक्टूबर को। याद रखिएगा, वर्ल्ड मेंटल डे जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है दस अक्टूबर और भारत के अंदर इसे आठ दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
कोठारी कमीशन एक रूप से अपंग बालकों को कैसी शिक्षा देने का सुझाव दिया? कोठारी कमीशन ने सुझाव दिया कि शारीरिक रूप से अपंग बालकों को शिक्षा दया की दृष्टि से नहीं बल्कि उनके सदुपयोग के आधार पर देनी चाहिए। बिल्कुल सही बात है ये, दया की दृष्टि से ना बल्कि समाज में उनके इंक्लूजन को ध्यान में रख के उनकी एजुकेशन होनी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 कहता है कि अक्षम बालकों के लिए विशेष विशेष विद्यालय की स्थापना की शुरुआत कब हुई? अक्षम बालकों के लिए विशेष विद्यालय की स्थापना की शुरुआत लगभग 18वीं सदी में हुई थी। आज के सेशन का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि विशिष्ट शिक्षा क्या है? तो विशिष्ट शिक्षा एक प्रकार से व्यक्तिगत शिक्षा है जो विशिष्ट बालकों को उनकी आवश्यकताओं के अनुसार प्रदान की जाती है। आई होप कि आज का सेशन आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए सेशन को, और नीचे अगर आपके कोई सुझाव हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर करें ताकि Courseology Hub का परिवार बढ़ सके। और आपको पता है कि रोज़ हमारा 9 से 10 के बीच में लाइव सेशन आ रहा है, तो उसमें भी जुड़ते जाइए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिल सके। तो थैंक यू सो मच। फिर मिलते हैं हम कल अपने 20 क्वेश्चन के नेक्स्ट सीरीज़ में।